तो स्टूडेंट्स चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। ये रहा बुक एनसीईआरटी वाली, तो ये चैप्टर नंबर हमारा थ्री चल रहा है, recording of transaction number one. उसमें ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें वो कह रहा है show the accounting equation on the basis of the following transaction. तो ये के तक ट्रांजैक्शन सॉल्व करनी है हमें, एक एक करके करते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हो फॉर्मेट बना हुआ है, solution number six accounting equation. Pitch तैयार है पूरी, खिलाड़ी एक एक करके आ जाएंगे अभी, तो आप भी फटाफट आ जाइए, मैच स्टार्ट करते हैं। और ज़रा मैच ये ऐसा इसमें कोई जीतेगा नहीं कोई हारेगा नहीं, बस हमें पूरी इक्वेशन को मैच करना होता है, प्लस कैपिटल। ठीक है बच्चों, यहाँ पे ये आ जाएगा। ये मैंने ये बीच में गैप छोड़ता हूँ ना, तो ये बाकी एसेट्स लिखने के लिए छोड़ता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो इंटरेस्टिंग बात आ रही है वो है उदित ने बिजनेस स्टार्ट किया है कैश और गुड्स के साथ। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ उदित स्टार्टेड बिजनेस। तो बच्चों यहाँ पे एक तो कैश है, दूसरा गुड्स भी लिख सकते हैं और स्टॉक भी लिख सकते हैं। मैं गुड्स लिख देता हूँ क्योंकि बुक में भी उसने गुड्स ही लिखा है, तो गुड्स लिख लेते हैं, आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। और अगर आप लिखना चाहो तो और करके स्टॉक भी लिख सकते हो, दोनों में से कोई गलत नहीं है। ठीक है जी, तो ये आ गया पाँच लाख प्लस एक लाख आर इक्वल टू यहाँ पे सिक्स लाख आ जाएगा। ठीक है बच्चों, ये आपका सिक्स लाख आ जाएगा। और अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, लाइन लगा देंगे, यहाँ आएगा न्यू इक्वेशन, यहाँ हमारी न्यू इक्वेशन बन जाएगी, इक्वेशन बन जाएगी ये पाँच लाख की, यहाँ एक लाख आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे ज़ीरो प्लस सिक्स लाख। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे बी पार्ट में, बी पार्ट में हमें क्या करना है, बी ट्रांजैक्शन क्या रहा है, बिल्डिंग्स पर purchase building for cash, yes, तो यहाँ पे आएगा परचेज्ड बिल्डिंग। तो बच्चों बिल्डिंग कितने की है हमारे पास, बिल्डिंग है हमारे पास दो लाख की, तो इसका मतलब दो लाख तो कैश से चला गया और यहाँ पे बिल्डिंग करके एक नई एसेट आ जाएगी और वो कितने की है, अगेन दो लाख की। ठीक है जी, तो यहाँ पे लाइन लगा देते हैं और फिर हम लिखेंगे न्यू इक्वेशन, ये आएगा न्यू इक्वेशन। तो यहाँ पे आ गया ये तीन लाख और यहाँ पे आ गया ये एक लाख और ये दो lakh is equal to zero plus six lakh. ठीक है बच्चे, बी के बाद अब आएगा सी। सी क्या कह रहा है, purchase goods from Himani, purchased goods from Himani. तो परचेज गुड्स फ्रॉम हिमानी में यहाँ पे क्या है, पचास हजार का स्टॉक बिका। ठीक है जी, स्टॉक बिका पचास हजार का, तो मैं स्टॉक माइनस कर रहा हूँ और साथ में क्या हुआ, हमारे पास ऐड कर देते हैं परचेज हुआ है, हाँ परचेज गुड्स फ्रॉम हिमानी, हमने हिमानी से सामान खरीदा है तो ऐड होगा, पचास हज़ार का सामान ऐड हो गया और यहाँ पे हमारे पास बन जाएगा ये क्रेडिटर। तो क्रेडिटर कितने के आएंगे, पचास हज़ार के क्रेडिटर्स भी आ गए। तो अब सामान हमारे पास टोटल गुड्स कितने की हो जाएंगी बच्चों, डेढ़ लाख की, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे लाइन लगा दीजिए और यहाँ लिखेंगे न्यू इक्वेशन। यहाँ क्या लिखेंगे, न्यू इक्वेशन, और ये क्या आ गया, three lakh plus one lakh fifty thousand plus two lakh is equal to fifty thousand plus six lakh. C के बाद डी। तो अब यहाँ पे क्या आ रहा है आगे, गुड्स सोल्ड टू आशू। तो आशू को सामान बेचा तो इसका मतलब वो उधार पे बेचा क्योंकि उसने ना कैश की बात करी है और, अ, डेटर का नाम दे दिया हमने, सोल्ड गुड्स टू आशू। अब इन, पहले तो यहाँ मैं डेटर ऐड कर देता हूँ, ठीक है जी, फिर समझते हैं क्योंकि आशू डेटर बनेगा ना जब उधार पे है। तो सामान कितने का बिका बेटा, पच्चीस हज़ार का। सामान कितने का बिका, पच्चीस हज़ार का। और डेटर कितने के बने, थर्टी सिक्स थाउजेंड के। और प्रॉफिट कितना आया, इलेवन थाउजेंड का। प्रॉफिट कितना आया बच्चों, इलेवन थाउजेंड का आया ना। छत्तीस में से पच्चीस माइनस करो तो इलेवन बचेंगे ना। तो ये आ गया हमारा न्यू इक्वेशन। यहाँ पे क्या आएगा, न्यू इक्वेशन। तो बच्चों न्यू इक्वेशन में यहाँ पे आ गया हमारा तीन लाख जमा एक लाख पच्चीस हज़ार plus two lakh plus thirty six thousand, ठीक है जी, is equal to fifty thousand plus six lakh eleven thousand, ठीक है बच्चों। चलो अब हम क्या करेंगे, डी के बाद ई ट्रांजैक्शन। अब ई ट्रांजैक्शन क्या कह रही है, paid insurance premium, paid insurance. तो इंश्योरेंस कितने की पे करी है हमने, वो पर करी है तीन हज़ार की। तो तीन हज़ार यहाँ से और तीन हज़ार कैपिटल से माइनस कर देंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लाइन लगा देंगे और यहाँ लिखेंगे न्यू इक्वेशन। यहाँ क्या लिखेंगे, न्यू इक्वेशन, ठीक है जी। और ये आ जाएगा two lakh ninety seven thousand plus one lakh twenty five thousand plus two lakh की बिल्डिंग है हमारे पास और थर्टी सिक्स के डेटर हैं, क्रेडिटर पचास हज़ार के हैं अभी तक के, और ये छः लाख आठ हज़ार, तीन हज़ार चला गया ना तो आठ हज़ार बच गया। ई के बाद अब क्या आएगा, एफ ट्रांजैक्शन। एफ ट्रांजैक्शन में वो कह रहा है रेंट आउटस्टैंडिंग है। एफ में क्या है, रेंट आउटस्टैंडिंग। तो रेंट आउटस्टैंडिंग तो लाइबिलिटी है, जैसे पिछले क्वेश्चन में हम, हमने देखा था सैलरी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी होती है। तो ये पाँच हज़ार की एक और लाइबिलिटी यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ, रेंट ओ एस करके आउटस्टैंडिंग। तो ये कितने का बचे, रेंट आउटस्टैंडिंग, ध्यान से देखो, रेंट आउटस्टैंडिंग फाइव थाउजेंड का है। तो ये फाइव थाउजेंड का तो यहाँ लाइबिलिटी क्रिएट होगी और साथ में ये फाइव थाउजेंड का क्या हो गया हमारे पास, एक्सपेंस हो गया, ठीक है जी। तो अब मैं यहाँ पे लाइन लगा दूंगा और यहाँ फिर लिखेंगे न्यू इक्वेशन। यहाँ क्या लिखेंगे, न्यू इक्वेशन।
ठीक है जी। तो यहाँ पे लग रहा है two lakh ninety seven thousand plus one lakh twenty five thousand plus two lakh plus thirty six thousand is equal to पचास हज़ार प्लस फाइव थाउजेंड और प्लस छः लाख तीन हज़ार यहाँ आ जाएगा। ठीक है जी। अब एफ के बाद क्या ट्रांजैक्शन हमारे पास, जी। जी ट्रांजैक्शन है, डेप्रीसिएशन लगानी है बिल्डिंग पे, डेप्रीसिएशन ऑन बिल्डिंग। तो बिल्डिंग की डेप्रीसिएशन कितनी लगाने को कह रहा है वो, देखिए ज़रा, आठ हज़ार। तो आठ हज़ार डेप्रीसिएशन लगा देते हैं हम। आठ हज़ार डेप्रीसिएशन का मतलब है बिल्डिंग जो दो लाख की आ रही है हमारी, उसमें आठ हज़ार की कमी हो जाएगी, वैल्यू कम हो जाएगी। Depreciation reduction in the value of asset होती है, जो कि हम एसेट्स को यूज़ करते हैं उसकी वजह से वो एसेट्स की वैल्यू कम होती जाती है। तो अब हमें क्या होगा, कम तो हमारा पेज भी पड़ गया, तो अब हमें फॉर्मेट को एक्सटेंड करना पड़ेगा। तो मैं ज़रा लाइन लगा लेता हूँ पहले, फिर आगे बढ़ते हैं इस पर। ठीक है जी। तो ये रहा, फॉर्मेट को एक्सटेंड कर लेते हैं। डेप्रीसिएशन मैंने जैसे आपको बताया कि एसेट की वैल्यू कम हो रही है तो उस, उसको कम कर देंगे, और ये लॉस या एक्सपेंस है, ठीक है जी, तो वो हम क्या करेंगे, उसको कैपिटल से माइनस कर देंगे। जी के बाद अब हमारे लिए ट्रांजैक्शन क्या है, एच। तो एच में हम क्या करेंगे बच्चों, एच ट्रांजैक्शन क्या है, cash withdrawn for personal use, cash withdrawn for personal use, for personal use. तो इसका मतलब ये ड्राइंग्स हो गया। Cash withdrawn for personal use का मतलब ये बीस हज़ार यहाँ से चला गया कैश से। अच्छा, वो अभी वो ऊपर इक्वेशन तो बनाई नहीं पूरी हमने, तो यहाँ पे न्यू इक्वेशन लिख लो पहले, ताकि फिर हम अगली इक्वेशन की भी बात करें। न्यू इक्वेशन, तो न्यू इक्वेशन में यहाँ पे तो two lakh ninety seven thousand ही बनेगा, या आ गया एक लाख पच्चीस हज़ार, ये आ गया एक लाख बानवे हज़ार, और यहाँ आ जाएगा छत्तीस हज़ार पूरा आ गया, और ये आ गया इधर अगेन पचास हज़ार। ये थोड़ा सा आपको लेंथ ही लग रहा होगा, लेकिन बच्चों लिखना तो सारा ही पड़ता है। जब आप छः सौ तीन में से, अ, छः सौ तीन में आठ माइनस कर दो तो ये हो गया five lakh ninety five thousand. अब ये यहाँ इससे भी बीस हज़ार माइनस हो जाएगा कैपिटल से, ठीक है जी। Cash withdrawn from personal use है ना, तो यहाँ से भी माइनस हो जाएगा। अब क्या होगा, अब ये आएगा न्यू इक्वेशन। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, न्यू इक्वेशन, तो ये आ जाएगा बीस हज़ार कम होने से two lakh seventy seven thousand ये आ गया, plus one lakh twenty five thousand का स्टॉक पड़ा है हमारे पास, building one lakh ninety two thousand की है, थर्टी सिक्स थाउजेंड का हमारे पास डेटर हैं, पचास हज़ार के क्रेडिटर हैं, पाँच हज़ार के ये हैं रेंट आउटस्टैंडिंग और एक लाख पचानवे में से बीस हज़ार और माइनस कर दो तो पाँच लाख पचहत्तर हज़ार की हमारे पास क्या बन गई बच्चों, कैपिटल बन गई। जी एच और उसके बाद आई, आई है rent received in advance, rent received in advance, तो वो बच्चों रेंट रिसीव्ड इन एडवांस कितना हमारे पास है, पाँच हज़ार का, तो पाँच हज़ार हम यहाँ ऐड कर देते हैं और एक और लाइबिलिटी बन जाएगी रेंट रिसीव्ड इन एडवांस, तो अगेन ये भी पाँच हज़ार की और लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, अब लाइन लगाएंगे। ओके जी, तो चलो अब हम क्या करते हैं, न्यू इक्वेशन, न्यू इक्वेशन में आया है दो सौ सतहत्तर, टू सेवेंटी सेवन में अब हम ऐड करेंगे फिफ्टीन थाउजेंड, दो लाख सतहत्तर हज़ार में पंद्रह हज़ार ऐड करेंगे तो ये बनेगा two lakh ninety two thousand. ठीक है बच्चों, और एक लाख पच्चीस हज़ार ये बन गया, एक लाख बानवे हज़ार तो ये ऑलरेडी था, प्लस थर्टी सिक्स थाउजेंड ये आ गया, प्लस फिफ्टी थाउजेंड ये आ गया, प्लस फाइव थाउजेंड ये आ गया, प्लस फाइव थाउजेंड ये आ गया, plus five lakh seventy five thousand ये आ गया। आई के बाद J, cash paid to Himani on account, cash paid to Himani, cash paid to Himani कितना आएगा बच्चों हमारे पास, ये आ गया कैश पेड टू हिमानी बीस हज़ार का, तो बीस हज़ार का यहाँ से ये माइनस कर दो और बीस हज़ार का यहाँ से माइनस करने के बाद हम एंट्री कर देते हैं पूरी। Two lakh seventy seven thousand में प्लस फाइव ऐड करो तो ये एट्टी टू बन रहा है बच्चों, ये एट्टी टू है, मैंने थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, ये ऊपर टू एटी टू आ रहा है, ठीक है ना, समझ लग गया ना, ये फाइव थाउजेंड ऐड हुआ, मैंने फिफ्टीन थाउजेंड ऐड कर दिया, फिर फाइव थाउजेंड ही था। Two eighty two plus one twenty five, one ninety two, thirty six is equal to fifty thousand, five thousand, five thousand and five lakh seventy five thousand. और यहाँ से हमने कैश पेड टू हिमानी किया है जो, अब ये बनेगी न्यू इक्वेशन। न्यू इक्वेशन में कैसे आएगा, दो लाख बयासी हज़ार में से बीस हज़ार आपने माइनस किया तो ये आ गया two lakh sixty two thousand plus एक लाख पच्चीस हज़ार प्लस एक लाख बानवे हज़ार प्लस छत्तीस हज़ार is equal to thirty thousand plus five thousand plus five thousand plus five lakh seventy five thousand. ठीक है जी, जे के बाद के, तो अब के की ट्रांजैक्शन की बारी आएगी जो कि हमारी फाइनल इक्वेशन बनेगी। इसके बाद cash received from Ashu, cash received from Ashu. Ashu हमारा क्रेडिट, अ, डेटर था छत्तीस हज़ार का, उसमें से तीस हज़ार का बैलेंस कम कर दो क्योंकि उसने अकाउंट सेटल करने को नहीं बोला, ठीक है जी। तो ये आ गया थर्टी थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड में अब क्या करेंगे हम, ये आ जाएगा। अब यहाँ आएगा, यहाँ लिखेंगे फाइनल इक्वेशन। तो फाइनल इक्वेशन में यदि आप देखो तो क्या बन रहा है, ये बन रहा है two lakh ninety two thousand plus one lakh twenty five thousand plus one lakh ninety two thousand plus six thousand plus thirty thousand plus five thousand plus five thousand plus पाँच लाख पचहत्तर हज़ार, ये आ जाएगा, ठीक है जी। अब हम इसको टैली करते हैं एक एक करके। ये देखिए कैश हमारे पास कितना बच्चों, दो two lakh ninety two thousand, goods एक लाख पच्चीस हज़ार की, building one lakh ninety two thousand की, डेटर सिक्स थाउजेंड के, और इसका टोटल नेचुरली करके देख लेते हैं कितना बनता है। Two ninety two plus one two five one nine two plus six, ये आ गया सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये बन गया बच्चों सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड। अब हमें ये देखना होता है कि ये साइड के बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा। तो यहाँ देखो thirty thousand creditors rent outstanding और अमाउंट रिसीवेबल जो लिखा हुआ है वो rent paid in advance, received in advance है पाँच हज़ार, ठीक है जी। और कैपिटल कितना, पाँच लाख पचहत्तर हज़ार। अब इन तीनों को ऐड करते हैं, पाँच सौ पचहत्तर जमा दस जमा तीस, पाँच और पाँच दस हो गया ना, छः लाख पंद्रह हज़ार ये भी आ गया। तो इसका मतलब हमारा ये साइड भी टैलिड है, हमारा क्वेश्चन ठीक हो गया, ठीक है बच्चों। तो एक बार मैं आपको ये पूरा क्वेश्चन दिखा देता हूँ आपको पूरा, आप वीडियो को स्लो करके पॉज करके भी ये क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है बच्चों। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस देखते रहिए और अपना कोर्स कंप्लीट करते रहिए। Wishing you good luck.